हेलो आज मैं बनाने जा रहे हूं पालक कॉन विच चीज इसके लिए मैं चाहिए डाइसो ग्राम पालक बारिक चॉप किया हुआ आधा कप कॉन एक टेबल स्पोन मलाई थोड़ी से ग्रेट किवी चीज प्याज टमाटर एक प्याज और एक टमाटर का प्योरी एक चम्मच नमक आदा चम्मच पिसी लाल मिर्च एक चम्मच धनिया पाउडर है अब हम पालक और कॉर्ण को बाइल करने के लिए रख देंगे इसमें हम एक कप पानी अड़ करेंगे साल्ट डालके अब हम इससे उबलने के लिए रख देंगे अब हम इसका मसाला बनाएंगे इसके लिए मैंने वन टेबल स्पून ऑईल डाला है पैन में इसको मैंने गरम कर लिया है अब मैं इसमें जीरा और एक ठुटकी हींग डालूंगी अब इसमें आड़ करूंगी ना याज पमाते कर इसको हम तीन-चार मिनाट तक बन लेगे इसको हम तीन-चार मिनाट तक बन लेगे कर दो कर दो कर दो कर दो अब यह कॉर्ण और पालक बॉयल हो गया है अब मैं इसमें मसाला एड़ कर रही हूं मसाला एड़ करने के बाद हम इसे तीन-चार मिनट और पकाएंगे तीन-चार मिनट पकने के बाद यह ऐसी दिखती है अब हम इसके ऊपर चीज स्प्रेड करेंगे चीज हमें बहुत अच्छे से स्प्रेड करनी है ताकि यह पूरा कवर हो जाए देखे इसमें पूरी चीज मेरी यूज हो गई है अब मैं इसको दो मिनट के लिए माइक्रोवेव में रखूंगी अगर आपकी चीज दो मिनट में मैल्ट नहीं होती है तो आप एक दो मिनट के लिए और रख सकते हैं यह चीज पूरी मेल्ट हो जानी चाहिए आप इसको कंवेंशन पर बेक भी कर सकते हैं बेक करके बहुत ही सुन्दर दिखता है पूरी चीज की लेयर इसके उपर आ जाती है मैंने इसे दो मिनट माइक्रोवेव किया है देखिया चीज मेल्ट हो गई है और यह पालग कॉर्ण देच चीज रडी हो गई है